कीम के mastermind और promoter स्वर्गय अमित भार्दवाज से 280 बिटकॉइन मिले थे भूले भाली इंवेस्टर से प्राप्य बिटकॉइन अमित भार्दवाज द्वारा कलेक्ट के गए थे और अब वो राज कुंद्रा के कबजे में हैं इन बिटकॉइन की कीमत 1.500 करोड रुपे से भी ज्यादा बताई जा रही है आरोप ये है कि Variable Tech Private Limited स्वर्गय अमित भार्दवाज, अजे भार्दवाज, विवेक भार्दवाज, सिंपी भार्दवाज, महिंद्र भार्दवाज और अन्य MLM एजेंट्स में करीब 6.600 करोड रुपे की बिटकॉइन साल 2017 में फर्जी वादों के आधार पर इन्वेस्टर से हासिल किये जिनने 10% रिटर्न का भरोसा दिया गया था और उन्हें बिटकॉइन माइनिंग में नीची हितों के लिए इस्तमाल किया गया ये एक तरह से पौन सी स्कीम थी दिसम्बर 2023 और जन्वरी 2024 में एडी ने इस मामले में रेड करके तीन आरोपियों को गिरफतार किया था 17 दिसम्बर 2023 के दिन सिंपी भार्दवाज, 29 दिसम्बर 2023 के दिन नितिन गौर और 16 जन्वरी 2024 के दिन अखिल महाजन गिरफतार हुए थे ये सभी अभी भी जेल में ही हैं लेकिन इस मामले के मूख्य आरोपि अजे भार्दवाज और महिंद्र भार्दवाज अभी भी फरार है जिसकी तलाश ED कर रही है इस मामले को लेकर राजकुंद्रा और शिल्पा शेटी ने अभी तक डारेक्ली तो कुछ नहीं कहा है लेकिन उन्होंने अपने इंस्ट्रग्रां स्टोरी पर क्रिप्टिक नोट शेर किये हैं और ऐसा उन्होंने ED द्वारा लिये गए फैसले के कुछ समय के बाद ही किया ह और इसलिये इन पोस्ट को इस मामले में राजकुंद्रा और शिल्पा शेटी की प्रतिक्रिया के तौर पर देखा जा रहा है। जिसके लिए राजकुंद्रा लगबग 60 दिनों के लिए ज्रेल में रहे थे और फिर बात में उन्हें जमानत मिल गई थी लेकिन अब इस मामले को लेकर उनके साथ क्या होगा ये तो समय ही बताएगा इस पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट करके जरूर बताइए इस वीड और इस बार सिर्फ राजकुंद्रा ही नहीं शुलपा शेटी भी इस कॉंट्रोवर्सी में फस चुकी है तो क्या है ये पूरा मामला आखिर क्यों एडी ने राजकुंद्रा पर कारवाई करते हुए उनकी करोडों की प्रॉपर्टी जब कर ली है आये जानते हैं इस वीड इडी की जान से पता चला है कि राजकुंद्रा को यूक्रेन में बिटकॉइन माइनिंग फार्म स्थापिक करने के लिए गेन बिटकॉइन पॉंधी स्कैम के मास्टर माइंड और प्रमोटर अमिक भार्दवाद से 285 बिटकॉइन मिले थे इडी ने 18 एप्रिल के दिन इसक पर पोस्ट करके बताया कि प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉंडरिंग आक्ट 2002 के प्रोविजिन के तहट रीपू सुधन कुंद्रा और राजकुंद्रा से संबंदित 97.79 करोड रुपे की अचल और चल संपत्तियों को अस्थाई रूप से जब्द कर लिया गया है E.D. ने अपने पोस्ट में बताया कि जब्द की गई संपत्ति में जुहों में स्थित एक बंगला शामिल है जो शिल्पा शेटी के नाम पर है साथ ही पूने में स्थित एक बंगला भी शामिल है और इसके अलावा राजकुंद्रा के नाम पर कुछ एक्विटी शेर भी जब्द किये गए है इस मामले पर शिल्पा शेटी और राजकुंद्रा के वकील प्रशान पातिल ने अपना वयान जारी करते हुए कहा है कि शिल्पा और राज इस मामले से जुड़े आधिकारियों को सब सच बताएंगे वो दोनों इस जांच में उनका सहयोग करने के लिए तयार है उन्होंने ये भी कहा है कि वो निश्पक्ष जांच की आशा करते हैं और उन्हें इंडियन जुडिशिरी सिस्टम पर पूरा भरोसा है प्रशाद पाटल ने अपने बयान में लिखा है कि हम कानून की उच्वित प्रक्रिया का पालन करेंगे और अपने क्लाइंट की स्वतंतरता और समपत्ती के लिए ED को सब सच बताएंगे इडी ने ये दावा किया है कि उनकी जान से पता चला है कि राज कुंद्रा को यूख्रेन में बिटकोईन माइनिंग फार्म स्थापित करने के लिए गेंग बिटकोईन पॉंजी स्थापित करने के लिए